15 लाख बैंक में आ जाएगा, कहां फुर रो गया, हैं जी, दो करोड नौकुनियां दे दूँगा, शिक्षा, शिक्षा काम देनूगा आए है, हर इच्छा को पूरा करने वाली, यह वो धन है, जो विदेशों में भी चोरी नहीं होता, यह वो धन है, जो करोड को सुन्दर कर देती, और किसी को शिक्षा दे दो, या किसी भूके को रोटी दे दो, उसे फिर भूक लगेगी, लेकिन किसी को नौकरी दे दो, वो हजार भूकों को बेट भरेगा उनका, और यह अबादत मौन सिंग जी ने चिदामरम साब जैसे लो होते हुए को हसा देना, किसी उजड़े हुए को भसा देना, और समाज की हर बाधा को हटा देना ठोको ताली, यह अबादत कॉंग्रस ने की है, अलक जाग जाए, तो सब कुछ जाग जाता है दोस्त, मैं यही कहना चाहता हूँ, कि इनके जूट का परदा फाश हो गया, व सनी दियोल, एक्टर धांसू, वो कहता था, तारीक पे तारीक, तारीक पे तारीक, तारीक पे तारीक, और बीजेपी वाले जूट पे जूट, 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 बिजनेस तबाह हो गए, जो किसान अन दाता था वो भूका मर रहा है जो मकान बनाता था कारपेंटर उसके पास मकान नहीं है और जो बुनकर कपड़े बुनता था हमारे लिए वो नंगा खड़ा है मोदी साहब नंगा खड़ा है और फिर मालिया के साथ तफी तफी और नीरव मोदी के साथ लवी डवी ठोको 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 ताली ठोको दोनों चोर हैं दोनों चोर हैं पक्सपात नहीं होना चाहिए चोर चोर मौसरे बहाई निलाम करके रख दिया इन्होंने देश को गरीबों का हम जैसे लोगों का खून पसीना उसकी कमाई खाली इन लोगों ने इसलिए ये कांग्रेस प्रण करती है प्रण करते हैं आजादी की शाम नहीं होने देंगे वीरों की समाधियों को बदनाम नहीं होने देंगे जब तक तन में करम लहू की एक बूंद भी बाकी है भारत माता का आँचल निलाम नहीं होने देंगे निलाम नहीं को जड़ी सिद्धू रहा जड़ से उखार दूगा इनको जड़ से ये मेरा वचन है ये मेरा वचन है और मैं मैं सरदार मनमोहन सिंग से माफी भी मांगना चाहता हूँ और जुके जुकते वो हैं जिन में जान होती है अकरना तो मुर्दों की पहचान होती है मैं ये कहना चाहता हूँ के सरदार मनमोहन सिंग जो आपके मौन ने कर दिया वो बीजे पी के शोर शराबे ने नहीं किया सयानों का कहा और आमलों का खाया देर में पता लगता है मुझे दस साल बाद पता लगा सर लेकिन आप कहेंगे देर आए दुरुस्त आए तो आपके लिए कुछ अर्ज कर रहा हूँ आपके मौन के लिए कुछ अर्ज कर रहा हूँ परिंदों को मनजल मिलेगी हमेशा ये पहले हुए उनके पंक बोलते हैं वही लोग रहते हैं खामोश अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं आप तो सर राज जोच्छी बन सकते हैं आपने कहां दो परसंट जीडीपी करेगी खटैक गिरी और आपके टाइम एकॉनमी अर्भी घोड़े की तरह तकड़क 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 दोड़ती थी और आज कछुए के चाल चल रही है अर्भी घोड़ा अर्भी घोड़ा चाहे कमजोर क्यों ना हो जाए बुड़ा क्यों ना हो जाए गढ़ों के अस्तबल से कहीं बेतर होता है ठोको तका के ठोको सर आपने महनत ऐसी आपने महनत ऐसी खामोशी में की के सफलता ने शोर मचा दिया ठोको ताली मैंने गंगा नहाली सर आपके चरणों में सर रखके आप सरदार भी हैं और असरदार भी है मैं राहुल भाई को यही कहूंगा कि इनको समेट लो इनको समेट लो कुछी देर में अगले साल लाल किला पे जंडा आप चेहरा होगे यह तैह है यह तैह है और तुम कहोगे तुम कहोगे के शिद्धू आया था आके चला गया और भाई के बारे में कुछ नहीं बोला तो सुनो कहते हैं सिद्धू कहता है ताली ठोको ताली अपने अब धुकेगी देखना हाई अंधेरा बहुत सुन ले मेरे भाई जहां भी है सुन ले हाई अंधेरा बहुत अब सूरज निकलना चाहिए जैसे भी हो ये मौसम बदलना चाहिए और जो चेहरे रोज बदलते हैं नकाबों की तरह अब जनाजा धूम से उनका निकलना चाहिए मिट्टी का धेला गुलाबों की क्यारी में आ गया और सच पूछो मैं जब भी सोनिया जी के सामने खड़ा होता हूँ कल कुर्सी भी लगाई थी लेकिन मेरी गुगी पोस्ट हो जाती क्योंकि आगाश की कोई सीमा नहीं पृथवी का कोई तोल नहीं सादू की कोई दाथ नहीं पारस और सुनिया जी का कोई तोल नहीं कोई मौल क्योंकि आगाई होंगे अंबानियों ने पैसे बने होंगे बड़े बड़े सेट लेकिन पिछले बीस साल में अगर किसी ने सबसे ज़्यादा इज़त कमाई है तो हमारी अध्यक्षा सोनिया जी ने कमाई यह सत्य है और सिद्धू सत्य बोलता है उंचे लंबे लगते हैं ये मैंने नज़्दीक से देखा है उंचे लंबे लगते हैं लेकिन बांस की तरह खोखले हैं अंदर से और मेरा राहुल भाई मैं उसे भी मिला हूँ गन्ने की तरह हैं अंदर से भी मिठू मिठू और बाहर से भी मिठू मिठू ठोको ठोको भाई के नाम पे ठोको हुम ठाथ mı बाहर राहर राहर से भी मिठू भाई ये मिला क।स का बादा का लोको बाहर से ए हुम